इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा कि आप डाइनामिक एड्स कैसे बना सकते को ठीक है जी डाइनामिक एड्स कौन से होती है सबसे पहले तो जैसे मैंने आपसे शॉपिंग केमपींज बनाते से मैं बात की थी और कोई यूज़र आपके जगत दिखने लगे उसे हम कहते है dynamic ads ठीक है और dynamic ads बनानी के लिए जो जो चीज़े करनी होती है वो हम सब पहले ही कर चुके हैं हम अपना tag setup कर चुके हैं हम dynamic feed के लिए plugin install कर चुके हैं हम सारा काम कर चुके हैं तो अभी हमें सीधे ad बना लिए राइट जब हमने google ads का setup किया था google ads के tag का setup किया था तो google जो है वो अपने आप कुछ audiences आपके लिए बना देता है अपने आप कुछ audiences बना देता है और example अगर मैं tools and settings में जाके audience manager के अंदर जाऊं ठीक है जी tools and settings में गया then मैं गया audience manager के अंदर then आप देखो जिन्होंने past में product खरीदा है then you have product viewers ऐसे लोग जिन्होंने product देखा है then you have shopping cart abandoners ऐसे लोग जिन्होंने shopping cart abandon किया है ठीक है ये audience automatically create हो गए थी जब हमने tag वगारा setup किया था तो अब हमें क्या करना है अब हमें इन लोगों को add दिखानी तो suppose करो ये है product viewers तो जिस जिसने मेरा product देखा है मैं उस उसको add दिखाना चाहता हूँ ठीक है तो मैं सीधे ये वाली audience select करूँगा और इसे मैं dynamic add दिखा देगा dynamic add दिखाने से होगा क्या suppose करो इसने एक particular t-shirt देखी मेरी है नब suppose करो इसने ती-shirt देखी बट खरीदी नहीं ठीक है इस बंदे ने क्या किया इस बंदे ने एक टी-shirt देखा बट खरीदा नहीं तो अब होगा क्या अगर मैंने dynamic add बनाया हुआ है तो जैसे ये मेरी website छोड़ेगा इसे मेरी add हर जगा दिखने लगे ठीक है इसे ही हम कहते है dynamic add इसके लिए हम feed वगरा का setup पहले ही कर चुके है audience google हमारी already बना चुका है जो कहाँ आप लिखे है है automatically created google ने automatically create कर दिया तो अब हमें बस add बनाना है ठीक है तो add हम कैसे बनाएंगे simple हम करेंगे plus और हम करेंगे new campaign ठीक है और हम करेंगे create a campaign without a goal और हम लेंगे display त्या लेंगे display और standard display campaign यहाँ पे कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है आप इसे simple कर दोगे continue और यहाँ पे लिख दोगे नाम तो लिख देता हूँ dynamic add और suppose मैं पूरे इंडिया में दिखाना चाहता हूँ यहाँ मुझे करना नहीं कुछ language में सारी छोड़ देता हूँ bidding मैं यहाँ पे कर देता हूँ setup बेड डिरेक्टली और enhanced CPC को हटा दो यहाँ पे हमें रखना है manual CPC daily कितने खर्च करना चाहते हूँ save में करना चाहता हूँ 1000 रुपए delivery method मैं रखूँगा standard then मैं आऊँगा additional setting add rotation save में रख दूँगा add schedule मैं ऐसी छोड़ दूँगा end date छोड़ दूँगा devices सब पे रखूँगा frequency capping में छोड़ दूँगा campaign URL मुझे करने की जूरत नहीं है dynamic feed में मुझे करना है use data feed और यहां से मुझे अपनी data feed चूज कर ले लिए ठीक है कोई filter filter हम लगाते हैं जितने product हम उन सब को रखते हैं conversion by default हम google ads purchase यूज़ कर रहे हैं तो हम google ads purchase रखेंगे कोई हमें अलक्सर नहीं करना content exclusion कुछ नहीं करना ad group हम simple लिख देते हैं product viewers ठीक है जी और audiences में जाओगे अब सिरह जाओगे browse में अब जाओगे remarketing में जाओगे website visitor में और यहां पे ले लोगे product viewers ठीक है demographic में कुछ नहीं करना content targeting कुछ नहीं करना इसको यहां से कर दोगे off एक क्लिक के कितने पैसे देना चाहते हो से मैं 15 रुपए देना चाहता हूं मैंने लग दिया 15 अब create your ad तो simple आप यहां कर दोगे new ad upload display ad देखो dynamic feed इसने हाँ पे ले ली आप बस एक image चूज कर लो जो कि google दिखा सकता है ठीक है कोई भी एक image हम ले लेते हैं तो यहां पर कुछ है क्या है तो सपोज मैं यह वाली ले ले लेता हूं image गूगल images dynamically create कर देगा यहां पर देखोई image छोटा है तो क्या करें यह ले लेते हैं शादी हो जाए तो कुछ image size की problem हो रही है बट अगें कोई problem नहीं आपको करना क्या है जस्ट यहां पर एक image upload करनी है और आपको यहां पर अपना url डालना है अब एक चीज़ धान देनी है क्योंकि dynamic ads हैं तो गूगल आपकी feed से url वगरा dynamically ही create करेगा ठीक है वहां से वो dynamically urls create हो जाएंगे गूगल वहीं पर भेजेगा गूगल इस url पे नहीं भेजेगा जो url वो data feed से ले रहा है गूगल उसी url पे users को भेजेगा तो आप गूगल attention लेने की जुरत नहीं है simple यहां से एक file upload करनी है यहां पर अपने home page का link डाल दो यहां पर अपना url डाल दो एक file डाल दो कोई भी image डाल दो अभी size की problem हो रही थी इसलिए दिक्कत हो रही थी यहां पर आप क्लिक करोगे supported sizes and format तो यह अलग-अलग size की images है जिसमें से आप कोई भी size की image चूज कर सकते हो ठीक है और उसके बाद आपको simple करना है create campaign ठीक है जी simple यहां से करोगे create campaign तो आप की dynamic ad create हो गई ठीक है फिर अब क्या होगा कोई भी आपका product देखेगा उसे छोड़के किसी और website पे जाएगा तो उसे आपकी ad दिखने लगगी बहुत ही बहुत ही बहुत ही जादा simple ठीक है जी तो यह था आपका dynamic ad again इसके लिए जो major काम था वो हम पहले ही कर चुके है अप को बहुत ही जादा कम समय लगेगा ठीक है thank you so much for watching this lesson